हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Z two C Android mobile phone में आप जो है alarm sound setting को आप जो है डिसेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑफ कैसे कर सकते हैं। और ये alarm sound setting जो है डिसेबल करने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने जा रहा हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने mobile फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए और आपको नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको साउंड का ये ऑप्शन देखने को मिलेगा। साउंड पर आपको सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको साउंड के इस पेज में नीचे की साइड आना है और यहाँ पर आपको जो है default alarm sound का ये ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। इस alarm sound के इस ऑप्शन पे आपको सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपका default alarm sound का ये ऑप्शन पेज आ जाएगा। तो इस पेज को आपको नीचे की साइड करना है, यानी कि नीचे की साइड स्क्रॉल करना है इस तरीके से। तो आपको सबसे ऊपर ये नोन का ऑप्शन मिल जाता है, नोन के सामने वाले सर्कल पे आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो टिक मार्क लग जाएगा। अब इसके बाद आपको सबसे नीचे से ओके के बटन पे प्रेस करना है, ठीक है। प्रेस कीजिए तो आप देख सकते हैं default alarm sound के नीचे नोन लिखा हुआ है, तो यानी कि आपके alarm sound setting जो है आपकी डिसेबल हो चुकी है। अभी सेटिंग जो है डिसेबल होने के बाद काम कैसे करेगी ये मैं आपको समझा देता हूँ। तो जब भी आप अपने mobile फ़ोन पे कोई भी अलार्म को सेट करेंगे, सेट करने के बाद जब आपका अलार्म जो है अपने समय पे चालू हो जाएगा, यानी कि ऑन हो जाएगा, तो आपका अलार्म जो है एक नॉर्मल सी साउंड क्रिएट करेगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि ये सेटिंग आपने डिसेबल कर दी है तो आपका अलार्म जो है वो बिल्कुल भी साउंड क्रिएट नहीं करेगा, करेगा लेकिन एक नॉर्मल सी साउंड क्रिएट करेगा जो कि आपके mobile फ़ोन की डिफ़ॉल्ट सेटिंग के अकॉर्डिंग आपके mobile सिस्टम में जो सेट होती है, ठीक है। लेकिन ये जो alarm sound ये जो इस पेज में दे रखी होती है, इनमें से कोई भी साउंड क्रिएट नहीं करेगा, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है डिसेबल करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करेगी आपके Lava Z two C Android mobile phone में, ठीक है। अब मैं आपको जो है इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके mobile फ़ोन में, ठीक है। आपको करना क्या है, mobile का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग का ये ऑप्शन दिया हुआ है, इसे सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है alarm sound, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है वो आपको यहाँ पर जो है टाइप कर देना है इस तरीके से। तो आपको नीचे की साइड में ये ऑप्शन शो हो जाएगा alarm sound का, इसे सेलेक्ट करना है। इससे होगा क्या कि आपका mobile फ़ोन आपको जो है खुद ब खुद डायरेक्ट इस सेटिंग में लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को हाईलाइट करके दिखाता है।